हेलो बच्चों, गणित की कक्षा में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। हम आपकी टेक्स्ट बुक का चैप्टर नंबर सिक्स, कबाड़ी वाली द जंक सेलर पढ़ रहे हैं। पिछली वीडियो में आपने किरण के बारे में जाना। आपने जाना कि किरण की पटना में कबाड़ी की दुकान है। बच्चों, जब किरण ने कबाड़ी की दुकान को शुरू किया, उस समय उसने आठ हजार रुपये उधार लिए। क्या आप जानते हैं कि उधार लेना या उधार देना किसे कहते हैं? चलिए समझने का प्रयास करते हैं। जब हम किसी से कोई वस्तु या कुछ रुपए अपनी आवश्यकता पड़ने पर लेते हैं तथा बाद में उसे वापस कर देते हैं, उसे उधार कहा जाता है। उदाहरण के लिए, यदि मुझे सौ रुपए की आवश्यकता है लेकिन मेरे पास सौ रुपए नहीं है, तो मैं अपने किसी मित्र से, किसी साथी से या फिर बैंक से सौ रुपए उधार ले सकता हूं। उसके कुछ समय बाद मुझे बैंक को या उस व्यक्ति को वो रुपए वापस करने हैं, उसके साथ मुझे कुछ ज्यादा रुपए देने पड़ेंगे, जिसे ब्याज कहा जाता है। चलिए बच्चों, इसे एक उदाहरण द्वारा समझने का प्रयास करते हैं। हरिया और बाबू दो मित्र हैं। दोनों हाथ ठेला खरीदना चाहते हैं, जिसके लिए उन्हें तीन सौ रुपए उधार लेना पड़ रहा है। हरिया ने एक बैंक से तीन सौ रुपए उधार लिए, जिसके बदले वह प्रति महीने इक्यावन रुपए बैंक को लौटाएगा, जबकि बाबू ने अपने मित्र चुन्नीलाल से तीन सौ रुपए लिए तथा छह महीनों के बाद वह उसे तीन सौ साठ रुपए लौटाएगा। चलिए बच्चों, देखते हैं कि छह महीनों बाद कौन ज्यादा रुपए लौटाएगा। एक महीने में हरिया बैंक को लौटाएगा बराबर इक्यावन रुपए। छह महीनों में हरिया बैंक को लौटाएगा बराबर इक्यावन गुना छह। इक्यावन को छह से गुणा करने पर हमें प्राप्त होगा तीन सौ छह। इसलिए हम कहेंगे कि छह महीनों में हरिया बैंक को तीन सौ छह रुपए लौटाएगा। बच्चों, हरिया ने बैंक से तीन सौ रुपए लिए थे तथा वो बैंक को छह महीने बाद तीन सौ छह रुपए लौटाएगा, जिसका अर्थ है कि उसने बैंक को छह रुपए ब्याज के चुकाने हैं।
लेकिन बाबू छह महीने बाद चुन्नीलाल को लौटाएगा तीन सौ साठ रुपए। बाबू ने चुन्नीलाल से रुपए लिए थे तीन सौ तथा छह महीनों बाद वह उसे लौटाएगा तीन सौ साठ रुपए। यदि हम तीन सौ साठ और तीन सौ में अंतर निकाले तो वह होगा साठ रुपए। इसका अर्थ है कि बाबू चुन्नीलाल को साठ रुपए ब्याज के देगा। यदि हम हरिया और बाबू की तुलना करें तो हरिया छह महीनों में बैंक को लौटाएगा तीन सौ छह रुपए, जबकि बाबू छह महीने बाद चुन्नीलाल को लौटाएगा तीन सौ साठ रुपए, जिसका अर्थ है कि छह महीनों बाद बाबू अधिक रुपए लौटाएगा। किरण की बात को आगे बढ़ाते हैं। जब किरण ने कबाड़ी की दुकान खोली तो लोगों ने उसका बहुत मजाक उड़ाया, लेकिन धीरे धीरे किरण इस काम में सफल होती चली गई। आज उसके पास एक पक्का मकान है जहां पर बिजली भी है, फ्रिज भी है, टीवी भी है तथा वे सभी वस्तुएं हैं जो किसी व्यक्ति को उसके दैनिक जीवन में उपयोग के लिए चाहिए होती है। आज किरण के पास नौ रिक्शे हैं। उन रिक्शों को वह बीस रुपए प्रतिदिन के हिसाब से किराए पर देती है, लेकिन रविवार को वह उन रिक्शों का कोई भी किराया नहीं लेती। चलिए बच्चों, इसी से संबंधित कुछ प्रश्नों को हल करने का प्रयास करते हैं। पेज नंबर बासठ पर आपसे पूछा गया है, किरण नौ रिक्शों से रोज कितना कमा लेती होगी? एक रिक्शे से किरण कमाती है बीस रुपए, इसलिए वह नौ रिक्शों से कमाएगी बीस गुणा नौ। बीस को नौ से गुणा करने पर प्राप्त होंगे एक सौ अस्सी। इसलिए हम कहेंगे कि किरण नौ रिक्शों से रोज एक सौ अस्सी रुपए कमाती है। चलिए बच्चों, अब समझने का प्रयास करते हैं कि किरण एक सप्ताह में एक रिक्शे से कितना कमा लेती है। आपको मालूम है कि किरण एक दिन में एक रिक्शे से बीस रुपए कमाती है। एक सप्ताह में सात दिन होते हैं, उन सातों दिनों में किरण अपने रिक्शों को किराए पर देती है, लेकिन वह रविवार को उन रिक्शों का कोई किराया नहीं लेती, जिसका अर्थ है कि वह एक सप्ताह में छह दिन रिक्शों का किराया लेती है। एक दिन में एक रिक्शे से वह कमाती है बीस रुपए, इसलिए एक सप्ताह या छह दिनों में वह रिक्शे से कमाएगी बीस गुणा छह। बीस को छह से गुणा करने पर हमें प्राप्त होंगे एक सौ बीस। इसलिए हम कहेंगे कि किरण एक सप्ताह में एक रिक्शे से एक सौ बीस रुपए कमाती है।